Hello everyone, SSRS deployment के सेकेंड वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से टूल्स हमें जो है वो रिक्वायर्ड होते हैं डेवलपमेंट से लेके डिप्लॉयमेंट के पूरे प्रोसेस में, और उनकी क्या-क्या प्रॉपर्टीज होती हैं, कैसे आप उनको इंस्टॉल करते हो, कैसे कॉन्फ़िगर करते हो, वो सारी चीज़ें जो है वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को जो है आप लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आपको जो नए वीडियो है उनका नोटिफिकेशन फटाफट से मिल जाए। सो that being said, हम लोग जो है वो इसको डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर क्या है, एक List मैंने जो है वो बना के रखी हुई है। तो आपको जो टूल्स रिक्वायर्ड होते हैं वो ये होते हैं कि सबसे पहले आपको जो है वो एक SQL Server का इंस्टेंस चाहिए होता है, ठीक है। तो SQL Server क्या होता है, जहाँ पर आप जो है वो डेटाबेस क्रिएट करते हो और डेटा आपका स्टोर करते हो। तो जो ये जो आपका सर्वर है ये आपका बेसिकली डेटा स्टोर करने के लिए आपका जो है वो यूज होता है। तो यहाँ पर आप डेटा स्टोर करते हो। ये आपका लोकल भी हो सकता है और रिमोट भी हो सकता है, ठीक है। तो लोकल जब हम डेवलपमेंट करते हैं तो लोकल पे ही करते हैं, और जितना भी आपका जो प्रोडक्शन इन्वायरमेंट होता है उसमें ये आपका रिमोट पे ही होता है, ठीक है। रिमोट बोले तो मे बी जो है आप, आपका ये किसी और सर्वर पे इंस्टॉल्ड है और उसका आईपी एड्रेस या फिर उसका इंस्टेंस नेम लेके जो है आप उसको कनेक्ट कर रहे हो। मे बी ये जो है वो एज्यूर पे आजकल हो सकता है, क्लाउड बेस्ड डेटाबेस काफ़ी पॉपुलर हो रहे हैं, तो ये एज्यूर पे हो सकता है, या फिर ऑन परमिसेस कोई डेटाबेस हो सकता है जिसका कि आप आईपी एड्रेस या फिर उसका डीएनएस नेम या फिर जो है वो इंस्टेंस नेम लेके आप उसको कनेक्ट कर रहे हो। तो लोकल आपकी मशीन पे होता है और रिमोट जो है वो कहीं और सर्वर पे इंस्टॉल्ड होता है, तो उससे जो है हम कनेक्ट कर सकते हैं। और जो आपके रियल टाइम प्रोडक्शन एनवायरनमेंट या फिर एंटरप्राइज या फिर कोई ऑर्गेनाइजेशन है वो रिमोट ही यूज़ करते हैं, ठीक है। उसके बाद अगला जो आपको कंपोनेंट इंस्टॉल करना होता है वो रिपोर्टिंग सर्विस। तो जैसे आपका ये SQL Server होता है वैसे ही आपका रिपोर्टिंग सर्विस होता है। जब रिपोर्टिंग सर्विस आपका रन होता है तो ये कुछ फंक्शनलिटी आपको प्रोवाइड करता है। तो वो फंक्शनलिटी अभी हम एक मिनट में जो है वो डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या फंक्शनलिटी आपको ये रिपोर्टिंग सर्विस, सर्विस देती है। और यही जो है वो आपकी SSRS service होती है जहाँ पर हम लोग जो है वो नेविगेट करके रिपोर्ट्स डिप्लॉय करते हैं। उसके अलावा आपके पास जो SQL Server management studio installed होना चाहिए लोकल मशीन पर आपकी क्वेरी वगैरह जो है वो रेडी करने के लिए और डेटाबेस से कनेक्ट करने के लिए। यहाँ पे जो है वो डेटाबेस आप कनेक्ट करते हो, और जब आप रिपोर्टिंग सर्वर जो है इंस्टॉल करते हो तो आपके पास डेटाबेस जो है वो क्रिएट होना चाहिए, और इसका भी एक डेटाबेस क्रिएट होता है, उसको भी कनेक्ट करने के लिए आप जो है वो एसएसएमएस का यूज़ करते हो। तो ये सारी चीज़ें जो है वो हम बहुत ही डिटेल में देखेंगे इस सीरीज में। उसके बाद में आपके पास विजुअल स्टूडियो का इंस्टेंस जो है वो इंस्टॉल होना चाहिए और उस पर आपका एस एस डी टी इंस्टॉल होना चाहिए। तो अगर आप ये सीरीज फॉलो कर रहे हो तो आपके पास विजुअल स्टूडियो, SSDT और SQL Server जो है और एस एस एम एस, ये सारे टूल ऑलरेडी इंस्टॉल्ड होंगे आपकी लोकल मशीन पे। तो ये सारे टूल्स जो है आपके पास ऑलरेडी से रहेंगे। अगर नहीं है तो आप जो है इसको इंस्टॉल कर सकते हो, इसीलिए मैं इनको जो है कवर कर रहा हूँ कि अगर आपके पास इंस्टॉल्ड है तो ओके, अगर नहीं इंस्टॉल्ड है तो आप इस, इस सीरीज को फॉलो करके ये सारा इंस्टॉलेशन कर सकते हो और उसके बाद हम लोग जो है वो डिप्लॉयमेंट करेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं।
अब देखो इसको समझते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आपका जो है वो SQL Server है, तो इसका एक लोकल इंस्टेंस हम लोग इंस्टॉल करेंगे, बट प्रोडक्शन के केस में ये ऑलरेडी जो है आपको IT team के द्वारा इंस्टॉल करके मिलता है, बस आपको जो है इसको कनेक्ट करना रहता है, ठीक है। और हम जो इंस्टॉल करेंगे वो हमारा जो है वो डेवलपर एडिशन रहेगा। हम लोगों ने पिछले वाले वीडियो में जो है वो डिस्कस किया था, हमारा डेवलपर एडिशन रहेगा। अब हम रिपोर्टिंग सर्विस की बात कर लेते हैं। अभी हम लोग रिपोर्टिंग सर्विस की बात कर रहे थे पिछली स्लाइड पे, इसको समझ लेते हैं। तो ये क्या है, ये आपको जो है एक तो नेटिव क्लाइंट जो है आपको मिलता है इसका, कि नेटिवली जो आपकी रिपोर्टिंग सर्विस इंस्टॉल होती है तो हम लोग जो है वो नेटिवली इंस्टॉल करेंगे। और इसका एक और जो है फॉर्म होता है जिसको कि हम बोलते हैं शेयर पॉइंट इंटीग्रेशन। तो इसमें क्या है कि अगर आपको माइक्रोसॉफ्ट शेयर पॉइंट का जो है, अगर आपको पता है कि माइक्रोसॉफ्ट का एक शेयर पॉइंट आता है, एक मतलब वेबसाइट जैसा होता है जहाँ पर बेसिकली आप जो है वो फाइल मैनेजमेंट और बहुत सारी चीज़ें करते हो, वहाँ पर आप फोल्डर बना सकते हो, फाइल बना सकते हो। तो वैसे ही ये उससे इंटीग्रेट हो जाता है और वहाँ पर आप अपनी जो है वो रिपोर्ट्स को डिप्लॉय कर सकते हो शेयर पॉइंट पे, ठीक है। तो इसको भी हम at some point in time इस वीडियो सीरीज में कवर करेंगे, बट अभी के लिए जो हम नेटिव वाला लेकर चलेंगे, ठीक है। तो नेटिव वाले में आपको जो एलिमेंट मिल जाते हैं वो आपके यहाँ पर आपको जो है वो मिलेंगे कि नेटिव में आपको क्या एलिमेंट मिल जाते हैं। पहला आपकी एक रिपोर्टिंग सर्विस जो है वो आपको मिलती है। ये सर्विस आपकी कंपलसरी रनिंग होनी चाहिए, कंपलसरी ये रनिंग होनी चाहिए, तब आपको है फर्दर चीज़ें अवेलेबल होंगी, जैसे कि आप जो है वो रिपोर्टिंग सर्विस के पोर्टल से कनेक्ट कर पाओगे, ठीक है। इसका एक वेब पोर्टल होता है, अगर आपकी सर्विस रनिंग है तो आप पोर्टल से कनेक्ट कर, कर पाओगे। उसके बाद में इसकी कुछ और बैकग्राउंड सर्विसेज होती हैं, जैसे कि SQL Server से कनेक्ट करना। अगर आप रिपोर्टिंग सर, रिपोर्टिंग सर्विस पे कोई चेंज करते हो वेब पोर्टल या वेब सर्विस के थ्रू, तो वो जो है वहाँ पे अपडेट करवाता है, बहुत सारी चीज़ें रहती हैं। और फिर आप यहाँ पर जो है वो एक कन्फिग्रेशन मैनेजर होता है, तो कन्फिग्रेशन मैनेजर क्या करता है, यहाँ पर आप जो है वो रोल्स वगैरह सेट कर सकते हो, ठीक है। रोल्स और सब्सक्रिप्शन वगैरह जो है आप सेट कर सकते हो कि कौन सा रोल है, क्या सब्सक्रिप्शन है, किसको क्या, किस कौन सी रिपोर्ट जो है वो एक्सेस होनी चाहिए, कौन सा फोल्डर जो है वो किस पर्टिकुलर कैंडिडेट को एक्सेस होना चाहिए, या फिर किस फोल्डर में कौन सी रिपोर्ट जाएगी। बहुत सारी चीज़ें आप यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर सकते हो। और जो चीज़ें आप यहाँ से कॉन्फ़िगर कर सकते हो वो सारी चीज़ें जो है आप कमांड लाइन से भी कर सकते हो, बट कमांड लाइन जो है वो एडवांस यूज़र्स के लिए होता है कि आप जो है वो कमांड लाइन पे सारे कमांड आपको टाइप करने पड़ते हैं। कॉन्फ़िगरेशन मैनेजर में आपको यहाँ पे जो है वो जी यू आई मिल जाती है, तो आप जी you I use करके आराम से कर सकते हो। बट अगर आपको कमांड लाइन पसंद है तो आप कमांड लाइन पर भी वो सारी फंक्शनलिटी मिलती हैं, तो उसका भी यूज़ करके आप जो है वो ये सारी चीज़ें कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद में आपको चाहिए एस एस एम एस, जो हम लोग डिस्कस कर रहे थे, ठीक है। तो S S M S basically किस लिए हमें चाहिए होता है, पहला तो हमारा जो रिपोर्टिंग सर्विस जब इंस्टॉल करते हैं तो इसके डेट, इसका डेटाबेस इंस्टॉल होता है, ठीक है। तो उस डेटाबेस को जो है कॉन्फ़िगर करने के लिए, मैनेज करने के लिए, उसको जो है वो एडमिनिस्टर करने के लिए हमें क्या क्या करना पड़ता है कि एस एस एम एस से उस सर्वर को कनेक्ट करना पड़ता है। ये जो SQL Server हमें एक मिलता है इंस्टेंस रिपोर्टिंग सर्वर के लिए, ठीक है। ये ये SQL Server का एक इंस्टेंस रहता है रिपोर्टिंग सर्वर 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 के लिए।
क्या होता है कि दो डेटाबेस बेसिकली, मतलब दो क्या दो तीन चार जितने भी हैं, बट ये वाला जो यहाँ पर हम डिस्कस कर रहे हैं ये बेसिकली इंस्टॉल होता है S S R S reporting service के लिए, और इसमें जो डेटा होता है उसमें S S R S reporting service से रिलेटेड जो भी कॉन्फ़िगरेशन होती है वो इंस्टॉल रहती हैं। तो मे बी आपके पास जैसे एक SSRS जो है वो रिपोर्टिंग सर्विस का डेटाबेस रहेगा, और अगर आपका लोकल सर्वर है तो उस पर आपके और मल्टीपल लोकल डेटाबेसेस रहेंगे। जैसे कि आप जो है वो एक आप लर्निंग का डेटाबेस बना लो, एक आप जो है वो एजुकेशन का बना लो, जैसे भी बना लो, तो आपके पास मल्टीपल डेटाबेस रहेंगे। तो ये जो डेटाबेस रहेगा आपका SSRS वाला, S S R S reporting service वाला, ये बेसिकली आपका रहेगा इस रिपोर्टिंग सर्विस डेटाबेस के लिए। जब आप ये सर्विस इंस्टॉल करोगे तो उसकी डिटेल्स जो है वो इस पर्टिकुलर डेटाबेस में जो है वो इंस्टॉल हो जाएंगी। ठीक है, तो ये पॉइंट अगर आपको बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं हुआ है तो जब हम इंस्टॉल करेंगे तो ये आपको अब क्लियर हो जाएगा। बट इसमें बस इतना ही समझना है आपको कि हमारे जितने भी डेटाबेस होते हैं वो SQL Server पे इंस्टॉल होते हैं। ठीक है, उनमें से एक डेटा जो हमारा है वो SSRS का भी होता है, और जिसमें SSRS reporting service की सारी की सारी डिटेल्स जो है वो इंस्टॉल रहती हैं। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे और देखते हैं कि यहाँ पर क्या है। तो यहाँ पर देखो, अब हम जो है इस सीरीज में शुरू से सब कुछ इंस्टॉल कर रहे हैं, तो क्या करेंगे कि एक सीक्वेंस जो है वो हम लोग फॉलो कर लेंगे। बट ये कोई ज़रूरी नहीं है। अगर आपके पास विजुअल स्टूडियो ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, SQL Server ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, SSMS और SSDT इंस्टॉल्ड है, सब कुछ आप ये सीरीज फॉलो कर रहे हो, सब कुछ इंस्टॉल्ड है, तो आपको बस यही इंस्टॉल करना है। बट अगर आपके पास कुछ भी इंस्टॉल नहीं है और आप फ्रेश इंस्टॉलेशन कर रहे हो तो पहले आप विजुअल स्टूडियो इंस्टॉल करो, SQL Server इंस्टॉल करो, SSDT इंस्टॉल करो, SSMS और SSDT, और उसके बाद में रिपोर्टिंग सर्विस, तो सारी चीज़ें जो है वो आपकी रेडी हो जाएंगी। रिपोर्टिंग सर्विस इंस्टॉल करने के लिए आपके पास SQL Server जो है वो इंस्टॉल होना ही चाहिए, क्योंकि इस रिपोर्टिंग सर्विस का जो डेटाबेस बनेगा वो यहाँ पे SQL Server पे ही बनेगा, तो SQL Server आपका इंस्टॉल होना ही चाहिए। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और SQL Server इंस्टॉल करते टाइम आप जो है वो SSMS भी इंस्टॉल करो, क्योंकि अगर आप SSMS इंस्टॉल नहीं करोगे तो ये SQL Server को कनेक्ट करके आप पता कैसे करोगे कि आपका क्या डेटाबेस है क्या है। तो ये दो टूल्स जो है आप इंस्टॉल कर लो और उसके बाद में आप रिपोर्टिंग सर्विस इंस्टॉल कर सकते हो। बट अगर आप जो है फ्रेश इंस्टॉलेशन कर रहे हो तो आप यहाँ से जो है वो फॉलो कर सकते हो। और विजुअल स्टूडियो के साथ में हम लोग इंस्टॉल करेंगे SSDT। ऑलरेडी अगर आपके पास ये हो रखा है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं हो रखा है तो आप जो है वो फॉलो कर सकते हो। ठीक है, ऑल राइट, तो ये वाला वीडियो जो है हम लोग अब यहीं पे ख़त्म करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में जो है हम इंस्टॉलेशन शुरू करेंगे। तो इंस्टॉलेशन जब हम शुरू करेंगे तो आप ये देख लेना कि अगर आपके पास जो जो टूल्स इंस्टॉल्ड हैं उनको वो पार्ट वीडियो का आप स्किप कर देना, और आपने जो इंस्टॉलेशन नहीं किया है उस वाले को जो है आप देखना। अगर आपको सारा इंस्टॉल करना है तो आप पूरा वीडियो फॉलो करना, अगर आपको सिर्फ रिपोर्टिंग सर्विस जो इंस्टॉल करनी है तो आप रिपोर्टिंग सर्विस तक जो है उसको फॉरवर्ड करके फिर जो है रिपोर्टिंग सर्विस इंस्टॉल कर सकते हो, और उसके बाद में जो है हम लोग फिर डिप्लॉयमेंट शुरू करेंगे। तो इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।